दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप IRCTC पे अपना ट्रेन का ticket kaise book कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको IRCTC की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेना है। डायरेक्ट आप गूगल पर IRCTC लिखकर आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं I R C T C dot C O dot in, ये दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपने आप को रजिस्टर कर लेना है। अगर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम ticket बना रहे हैं, आपका कोई भी IRCTC पे account नहीं है, तो दोस्तों आपको अपने आप को रजिस्टर कर लेना है। दोस्तों किस तरह से IRCTC पे account बनाते हैं इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। दोस्तों पिछला वीडियो है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं दोस्तों डायरेक्ट लॉगिन पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर दोस्तों यूज़र नेम डाल देना है, यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा फिलअप करना है। कैप्चा डालने के बाद आपको दोस्तों सिंपली साइन इन पर क्लिक कर देना है। आपका account लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका नाम भी आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कहाँ से कहाँ तक की ticket बनाना है, तो दोस्तों फ्रॉम आप कहाँ से जाना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर दोस्तों दिल्ली से करना चाहता हूँ, तो न्यू दिल्ली कर दूंगा और भागलपुर तक की। तो दोस्तों ये भागलपुर आ गया। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना डेट सेलेक्ट कर लेना है, आपको किस डेट की जर्नी करनी है, तो मैं सर्च कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने 25 मई का देखना चाह रहा हूँ ticket. और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं विक्रमशिला एक्सप्रेस और स्लीपर पर दोस्तों जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कोई भी सीट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर वेटिंग लिस्ट में है, 25 मई को भी कोई सीट नहीं है। और इसी तरह दोस्तों और भी ट्रेन है, जैसे ब्रह्मपुत्र एक्सप्रेस है, इस पर देखते हैं तो इस पर भी दोस्तों कोई ticket नहीं है। और दोस्तों जैसे फरक्का एक्सप्रेस, इस पर भी कोई ticket नहीं है। तो मुझे दोस्तों विक्रमशिला का book करना है, तो दोस्तों इसमें मैं क्या करता हूँ और आगे की डेट पर देख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं सिंपली जून कर देता हूँ, 5 जून का देख लेता हूँ। 5 जून मैंने डेट सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद मैं इसको सर्च कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों विक्रमशिला स्लीपर में देख लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों 5 जून में आरएसी दिखा रहा है और 6 जून में 36 सीट दिखा रहा है। लेकिन मैं दोस्तों यहाँ पर 7 जून को book करूँगा, क्योंकि 36 है, जो मैं सीट चाहता हूँ हो सकता है इस 36 सीट में वो सीट मुझे ना मिले, विंडो वाली सीट ना मिले, तो इसके कारण मैं 7 जून का book कर लेता हूँ, एक दिन आगे का। एक दिन में दोस्तों कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो मैं 7 जून का कर लेता हूँ। इसमें दोस्तों 177 सीट है, इसके अंदर मुझे विंडो का सीट मिल जाएगा। तो मैं दोस्तों 7 जून का कर लेता हूँ। और यहाँ पर बुक नाउ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं 575 रुपया है एक पैसेंजर का। ठीक है, तो विक्रमशिला एक्सप्रेस है जो आनंद विहार से होगा और दिन में एक बज के पंद्रह मिनट पर ट्रेन चालू होगा। ठीक है दोस्तों, और वहाँ पर भागलपुर में आठ बज के पंद्रह मिनट यानी सुबह को उतार दिया जाएगा, यानी कि लगभग उन्नीस घंटे का सफ़र इसमें दिखाया जा रहा है। ठीक है, तो मैं दोस्तों सात जून का ticket book कर लेता हूँ। तो बुक नाउ पर मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पर दोस्तों कंफर्मेशन मांग रहा है, your search train date पाँच जून। तो यहाँ पर बता रहा है दोस्तों आपने पाँच तारीख को train ticket देखने की कोशिश करी, लेकिन आप सात जून में बुक कर रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों एक और नोटिस दिखा रहा है, your search train N D L S, आप न्यू दिल्ली से देख रहे हैं भागलपुर, लेकिन आप ए एन वी टी यानी कि आनंद विहार से भागलपुर तक का ticket book कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं दोस्तों यस कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल डालना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर से हम मास्टर में से भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको मास्टर ऐड करना पिछले वीडियो में बताया था, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। माय अकाउंट में जाएंगे, माय प्रोफाइल और ऐड मास्टर लिस्ट। यहाँ से दोस्तों आप पैसेंजर को ऐड कर सकते हैं, पहले से ही नाम, उम्र, जेंडर, आधार नंबर सेट करके यहाँ पर रख सकते हैं, जिससे आपका टाइम का बचत हो। जब भी आप तत्काल ticket book करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मास्टर लिस्ट में ऐड करके रखें नाम को। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों पैसेंजर नेम, दोस्तों जैसे आप पैसेंजर नेम पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लिस्ट आ जाएगा। लिस्ट दोस्तों कैसे आता है, जब भी आप मास्टर में ऐड करते हैं। ठीक है, तो मैं इन चारों का ticket बनाना चाहता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको डिटेल नहीं दिख रहा होगा, ये प्राइवेसी के कारण मैंने यहाँ पर ब्लर कर दिया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों मैं पहला नेम ये ले लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों ये ए, एज, जेंडर, आधार, आधार नंबर, ये सीट का प्रेफरेंस ऑटोमेटिक आ गया है, क्योंकि दोस्तों हमने पहले ही सेट कर दिया था। ठीक है, तो इसके अंदर ऐड पैसेंजर पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर दोबारा लेंगे। ठीक है, पैसेंजर आ गया, ऐड पैसेंजर, और फिर मैं दोस्तों यहाँ कर लेता हूँ, फिर ऐड पैसेंजर। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने सारे पैसेंजर को ऐड कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको पैसेंजर का नाम और उम्र, जेंडर, ये दोस्तों आपको अपने आधार कार्ड से चेक कर लेना है। पैसेंजर ऐड करने के बाद आपको यहाँ मोबाइल नंबर डाल देना है, जिससे ticket का कंफर्मेशन के लिए इस पे चले जाएं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। यात्री के समय जो भी मोबाइल आपके पास उपलब्ध रहेगा वो मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दें। ठीक है दोस्तों, अन्यथा आपने जिस आईडी से, जिस मोबाइल नंबर से ये अपने IRCTC का account बनाया है उस नंबर पर चला जाएगा। कहते हैं अदर प्रेफरेंस। अगर आप दोस्तों चाहते हैं book only if confirm berth are allotted, इसका मतलब है दोस्तों आपने जो भी सेलेक्ट किया है सीट, आपको विंडो वाली चाहिए, जो भी चाहिए आपने जो सेलेक्ट करा है, अगर आप चाहते हैं वो सीट मिले तो ये ticket कंफर्म हो। दोस्तों उसके बाद दोस्तों रिजर्वेशन चॉइस आप चाहते हैं ये भी कर सकते हैं।
या फिर इसको छोड़ दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ट्रेवल इंश्योरेंस, अगर दोस्तों आप इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो इस पर कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों इसको यस रखूँगा। उसके बाद दोस्तों पेमेंट मोड आ रहा है, आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के दो मेथड दिया हुआ है, credit card, debit card, net banking, wallet, Bharat QR. दोस्तों इन मेथड से कर सकते हैं या फिर पे थ्रू यूपीआई से भी आप कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ पर यूपीआई से करूँगा, जिसके अंदर दस रुपये चार्ज प्लस जीएसटी लगा जाएगा। ठीक है, तो मैं पे थ्रू यूपीआई करूँगा। उसके बाद दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों एक बार रिव्यू कर लेंगे आप, यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल एक बार चेक कर लीजिए और ticket will be send on this number. सारी डिटेल चेक करने के बाद अगर दोस्तों ये डिटेल ठीक है तो आप नीचे डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लास्ट स्टेज है, आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा, जिसके अंदर भीम यूपीआई से कर सकते हैं। मैं दोस्तों यहाँ पर फ़ोनपे से कर दूँगा, तो यहाँ पर मैंने ये फ़ोनपे ले लिया है। उसके बाद दोस्तों पे एंड बुक, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों scan and pay by PhonePe, तो शो क्यू आर कोड करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों क्यू आर कोड आ जाएगा, जिसके माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों शो क्यू आर कोड पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर दोस्तों क्यू आर कोड आ चुका है। तो दोस्तों इसको हम फ़ोन पे ओपन करेंगे, मोबाइल से स्कैन कर लेना है। स्कैन करते ही दोस्तों ये आपका ticket बन जाएगा और आपको दोस्तों प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है फ़ोन पे पे और दोस्तों इसको पेमेंट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो चुका है। पेमेंट होते ही दोस्तों यहाँ पर आपका ticket भी कंफर्म हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ticket जो है सक्सेसफुली कंफर्म हो चुका है और सीट भी दोस्तों देख सकते हैं लगातार ही मिला हुआ है और जो सीट हम चाहते थे दोस्तों वो सीट भी हमें मिल चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रिंट ticket पर आपको क्लिक कर देना है, जिससे आप ticket को प्रिंट कर सके। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ticket जो है प्रिंट होने के लिए तैयार है। इसको हम प्रिंट कर लेते हैं, इसको हम सेव कर लेते हैं। यहाँ पर क्लिक करके आप प्रिंट कर सकते हैं और इस पर क्लिक करके दोस्तों आप डायरेक्ट अपने ticket को मेल भी कर सकते हैं। दोस्तों ये आपके ticket जो है आपके मोबाइल पर भी भेज दिया गया है। आप चाहे तो प्रिंट निकाल सकते हैं या फिर प्रिंट निकालने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ये ticket आप कभी भी प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस एक बार हम होम पर आते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में ओपन होने लगेगा। आपका transaction ID, status book, date भी दिखाई देगा और अपकम अपकमिंग जर्नी भी यहाँ पर दोस्तों दिखाई देगा। अगर दोस्तों आपको ticket डाउनलोड करना है दोबारा से तो माय account में आएंगे और माय ट्रांजैक्शन और दोस्तों बुकड ticket हिस्ट्री पर आपको क्लिक कर देना है।
और इस पर दोस्तों सिंपली आपको क्लिक करना है। है यहाँ पर प्रिंट टिकट, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और आप टिकट को प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर आपने सीख लिया होगा किस तरह से ट्रेन का ticket book कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरह आप दोस्तों एयर फ्लाइट का भी टिकट आसानी से बुक कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आपको नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे।